काईस ट्राइम मोटर साइकल ने एनाउंस कर दिया दो नई एडवेंचर बाइक्स 2023 मॉडल जो कि आप लोगों का ओल न्यू ट्राइम टाइगर 900 रैली और दे ट्राइम टाइगर 900 जीटी एरागॉन एडिशन और ये दोनों बाइक्स बने हैं आप लोग के फुल एक्स्रिम राइडिंग के लिए और फुल एडवेंचर राइडिंग के लिए और तो और ये बाइक्स का जो क्यापैबिलिटी है ना ओर लिटरली गजब लेवल का है और तो और आप लोग का टाइगर 900 जीटी जिसका प्राइस होने वाला है तेरा लाग सतर हजार और टाइगर 900 रैल राइडर फोकस्ड एकुपमेंट से और तो और टेकनोलोजी इतना बढ़िया है और राइडर के लिए कॉन्फिडेंट भी बहुत जादा बढ़ जाता है जब ये बाइक चलाएगा अगर 900 रैली भी डिजाइन किया गया है एकदम मैक्सिमम आफ रोडिंग अडवेंचर के लिए इस बाइक का capability भी controls भी और comfort भी इतना जादा लेवल का है जो कि आप लोग जितना भी लंबा टूरिंग कर लो आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होने वाली और आप लोग की ये जो टाइगा 900 GT Aragon editions है जो की अभी रिसेंटली एनाउंस के आई ये आप लोग के इंजिन देखने को मिलता है जिसका capacity आप लोग को 888 CC का इंजिन और power output आप लोग को 95 PS और टॉर्क जेनरेट करके देता है 87 Nm जो कि आप लोग का 6-speed gearbox के साथ आता है इस बाइकी में front tires की बात करूं आप लोग को 100 by 90 शेशन के front tire देखने को मिलते हैं और rear tire आप लोग को 150 by 70 inch के rear tire देखने को मिलते हैं front suspension की बात करूं आप लोग को 45 mm के USD suspension देखने को मिलते हैं और rear suspension में आप लोग को electronicallyly adjustable pre-loaded rebounding damping देखने को मिलता है और दोनों bikes की seat height है वो लगबग दोनों की अलग-अलग हैं और इसकी जो fuel capacity है दोनों की वो भी लगबग से में जो कि आप लोग को 20 liter का fuel capacity देखने को मिलता है और तो और मैं आप लोग को इन दोनों bikes की price तो बता चुका हूँ जो कि आप लोग का 900 GT edition है वो आप लोग को 13,70,000 देखने को मिलती है और तो और Tiger 900 Rally जो कि आप लोग को 14,35,000 देखने को मिलती है तो guys आप लोग को इन दोनों bikes कैसी लगी इन द लोग को इन दोनों कलर्स में से कौन सी कलर पसंद आए मेरे को जरूर कमेड़ बताना मिलते अगले वीडियो में को नई अपडेट के साथ तिल देन बबाई टेक केर गाईज